व्हाहक। दन बई ऐ हैस के होता है एकफ इनτο स advised तो एव फे फोर्स होता है कि फोर्स के साथी को दिस्प्लेस्मेंट हो कि ऐस्प्लेस्मेंट ऐसकता है थे सब आद अगल बिट्वेंन फोर्स डिसप्लेस्मेंट तो अभी नेगेटीव और काप होता है क्योंकि जब थीटा ग्रेटर दन नाइन्टी होगा तो कॉस्ट थीटा का वैलू यह नेगेटीव होता है और यह 180 डिगरी तो इसका मतलब क्या है यह एंगल्स में कॉस्ट थीटा नेगेटीव हो जाएगा तो इसलिए वाग्डन इस इस स्फिसिवी कंडिशनि थीए くहे भी देख्थे हैं ज़्फरिक्शन फोर्स अक्ट करता है तो यह फोर्स अमल्स फार्श इधर हो गया और फ्रिक्शनल फोर्स इतर गया हो जान्न बॉडिक्शं में धिसलिक्शमेंट इधर है तो देखिए फोर्स उज्चिशन न डिस्प्लेस्मेंट का एंगल है 180 डिग्री तो इसलिए वाग्ड़न निगेटीव हो जाएगा वैसे ही जो एक बॉड़ी उपर में जाता है तो ग्रेविटी वेट इसका नीचे लगेगा है ना फोर्स अब ग्रेविटी ग्रेविटी शरी बोलने से भी होगा तो डिस्प्लेस्मेंट उपर में है और फोर्स नीचे में तो यह भी ड़स नेगेटीव और तो इस तरह से हम समझ सकते हैं जब भी नाइंटी डिग्री से उपर होगा तो यह वाग्ड़न नेगेटीव होगा तो इस पिसल केसे में आप फ्रिक्शन वाग्ड़न बाई फ्रिक्शन और वाग्ड़न बाई ग्रेविटी अन दो बाडी जोएंग वर्टिकली अपवार् सकते हैं थैंक यू